नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ अभिशेक शुकल 36 गड़ में चुनाओ इस वक्त चरम पर आ चुका है चुनाओ प्रचार चल रहे हैं तबाम बयान सामने आ रहा है और देश भर में भी इस वक्त महौल गर्म है भाजपा अपने तरीके से प्रचार कर रही है तीन चार अधा चुनाओ निकल चुका है और आधा लगभग यहां पर बचा हुआ है हमारे साथ इस पर बाद करने के लिए खुद मुख्यमंतरी विश्नुदेव साहिजी है उनसे चर्चा करते हैं सर बहुत स्वागत है आपका एक्जाम अगर कहा जाए तो आधा निकल चुका है औ बस्तर लोकसभा का चुनाओ संपन हुआ है जिसमें पिछली बार से ज्यादा मद्दान हुआ है और दुत्ते चरण में राजनान गाओं काकेर और महासमुंद लोकसभा का चुनाओ संपन हुआ है उसमें भी 75 परतिसर से ज्यादा मद्दान हुआ है और जो फीड़एक हमा हमारे पास है उसमें चारों सीठ परचन मतों से भारती जनता पार्टी निकाल रही है वही विरोधी थे जो विधान सभा में जिनके खिलाफ आप लोगों ने चुनाव लड़ा था और कॉंग्रेस ने फिर से उनको रिपीट किया लोग सभा में खड़ा किया तो कैसी क्या कुछ रणनीती बदलनी पड़ी या कुछ चैलेंजेस जादा देखने पड़े विधान स प्रति बहुत बढ़ा है और उसके उल्टा कांग्रेस अपना विश्वास खोया है जनता का विश्वास खोया है दो हजार अठारा के विधान सभा चुनाव में इनके बड़े-बड़े लोकलु भामन वादे थे 36 वादों का इनका जन घुसना पत्र था इनको पांस साल सरक जनता का विश्वास से लोग खो चुके हैं और जनता का विश्वास आज हम लोग के प्रति भारती जनता पार्टी के प्रति और हमारे देश के सुष्वी प्रधामत्य के प्रति बहुत बढ़ा है 36 गड़ में 11 सीटों का आप लोगों ने लक्ष रखा हुआ है और इससे पहले तक आप लोगों 9 या 10 सीट पर आकर रहे हैं कैप्टन के तौर पर अब आपके हाथ में कमान है सभी जगा प्रचार कर रहे हैं क्या ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर आपको लग रहा है कि हाँ इस बार सभी 11 आपके हाथ में आ जाएंगे तो 11 में से 9 लोग सभाज सीट हम लोग जीते भारती जनता पाटी जीती और उस समय अगर विधान सभा के दिश्टी से बिश्लेशन करें तो 65 विधान सभा में भारती जनता पाटी जीती थी और इसके पहले दो बार 11 में से 10-10 लोग सभाज सीट भारती जनता पाटी जीत चुकी है और इस बार 11 का 11 उमीद इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि 10 साल मोदी जी के कामों का असर है और तीन महने में हमारी भारती जनता पाटी की छत्यगड की सरकार जो मोदी की गारंटी को पूरा करने का प्रयास किया है महलाओं को महतारी बंदन योजना में पैसा दिये हैं किसानों को धान का बोनस दिये हैं उनको अंतर की रासी एक मुस्त दिये हैं राम लला दर्सन योजना सुरू किये हैं तिंदू पत्ता खरीदी के आर्डर कर चुके हैं 55 प्रतिमानक बोरा के हिसाब से तो इतना काम तीन मेहने में हम लोगों ने मोदी जी के आस्यवाद से किया है तो यह सब कभीले तारीफ है जनता तारीफ करती है सब आजकल बोलते हैं हमको देखे कि आपकी सरकार में सब काम सायं सायं हो रहा है यह सब के कारण हम बोल सकते हैं और हम लगातार चुनाप परचार में जा रहे हैं और हमको लगता है कि हम करीब पचास से उपर विधान सभा जा चुके हैं या जहां भी आदन्य मोदी जी की सभा हो रही है, या हमारे ग्रिह मंत्री जी की सभा हो रही है, या और भी हमारे बड़े नेताएं, या हमारे प्रदेश के नेता जा रहे हम स्वयम जा रहे हैं, सब जगह पार जन समों उमड रहा है, उनमें सब में भारी उत्सा है, और यह स सबको देखते हुए हमको पुरा विस्वास है कि इस बार पूरी सीट ग्यारा की ग्यारे सीट भारती जनता पार्टी जीतेगी प्रधानमंतरी ने अभी न्यूजेटिंग के एक इंटर्व्यू में कहा कि कॉंग्रेस का जो मैनिफेस्टो है वो मुस्लिम तुष्टी करनवला है और आरक्षण में भी सेंध लगाने की कोशिश कॉंग्रेस कर रही है तो इस बयान को किस तरीके से देखते है देखे कॉंग उनके सर फोडने की बात करते हैं तो कोई उनको सराब देता है कि मोदी मर जाए तो इस सब कोई चुनाव केंपेनिंग का हिस्सा है कैसा और ओभी बड़े-बड़े मतलब निता लोगों के मुख से तो इसको क्या कहेंगे वो खलाए हुए लोग यह सा बोल सकते हैं जिनका म सिंग संतुलन खराब हो चुका है वही इस तरह से बोल सकता है कि यह लोग जनता के पास जाके कुछ विकास-विकास की बात तो करी नहीं सकते हैं भठाचार के लावा उन्होंने कुछ किया ही नहीं है च्छतित कर लें तो पांच सालों में तो यह पांच साल की जो जिंदा है लोगों को प्रभावित कर रहा है बिलकुल बिलकुल आज भी जिन्दा है महादेव में तो अभी यहां के पुरुमुक मंत्रिक उपर में फियार हुआ है और भी सारे जो अमनलब घोटाले हैं चाहे वो कोईला का है चाहे रेट का है चाहे दीमेप तक भी की है इसको लेके कॉंग्रेस के नेता भी अंदर हैं, उनको सहयोग करने वाले अधिकारी भी अंदर हैं और जो जाँच जिन्सी है लगाता जाँच कर रही है और बहुत सारे लोग उसमें फस्ते भी जा रहे हैं बिल्कुल, राम मंदिर क्या कोई मुद्दा 36 गड़ में हैं आप जब लोगों की भी जा रहे हैं तो राम मंदिर को लेके तमाम बाते होती थी आपको लग रहा है कि राम मंदिर हो या आप जो तेर्थ योजना आप लोगों ने लाई है राम लिल्ला दर्शन योजना उसका कुछ ने बहुत कुछ दिख रहा है जब राम मंदिर की बात करते हैं चुनावी सभा में तो तालियों की गड़गाडाहट सबसे ज़्यादा बचती है कहीं कि बहुत अपेक्षा था शत्यगर की लोगों को की अध्या में भागवान राम का मंदिर बने और शत्यगर से तो बोगाडाब बुक्त भागवान ही है लेकिन चुकि उनकी माताजी कौसल्या वो चत्यगर की धरती में पैदा हुई थी ये चत्यगर माता कौसल्या की धरती है और इस नाते वो भाँचा हुए तो बहुत लगाएं भागवान राम से और सबकी बड़ी इक्छा थे कि अध् 22 Janew труд को विराज चुके हैं और चरत्यगरदवालों को बहुत खुसी हैन और पिछले समय सब ने देखा है कि किस किस तरह से खुसी मनाय हैं यहां का चावल गया हैहां का सब्जी गया है यहां के लोग जा जाके वहां पर महनों महनों वहाँ पर लंगर चलाए हैं और भी कई तरह से यहां से डॉक्टर गए हैं वहाँ पर महनों महनों निसुल की लाज किये हैं तो इस सब शट्जेगर वाले खुस्या मनाए प्रधार मंत्री आप से समय समय पर रिपोर्ट भी लेते रहें जैसे अभी दूसरी चरण के प तब भी पूछे थे विशेश लगाओ 36 गड़ को लेकर उनका नजर आता है इस बार काफी दौरे भी के हैं नहीं उनका लगाओ तो पूरे देश से हैं और तो 140 करोड भारत वासिव को अपना परिवार मानते हैं पूरा मुलब देश को अपना परिवार मानते हैं तो लगा सब्कार क्या उमीदें क्या रणनीती है सरगुजा की बात कर लें जहां से सभी चौदा सीटे इस वर्विदान सभा में आप लोंग को मिली आप जा रहे हैं देखे सभी जगह हमारे बड़े नेता भी जा रहे है माने परधान मंतरी जी का भी जगह-जगह सभा हुई है गी कि तीन महने के कामों का और बहुत अच्छा रिस्पांस है और जहां तक कोर्बा की बात है कोर्बा भी हम कई कारकम कर चुके हैं इस बार निश्ची तुरुप से कोर्बा की सीड भी निकलेगी और जो वहां के सिटिंग MP थी उनके उपर निश्कृता का आरोफ है उनने पिछले पांच वरसों में जनसंपर्ग बिल्कुल नहीं किया है लोग उनको जानते भी नहीं है इसका भी लाब अपने को मिलेगा जांजगीर को लेखे में सवाल होगा विधान सभा की आठो सीटे इस बार कॉंगरेक्स के पास है हलाकि 36 गर बनने के बाद से हमेशा आप लोग ही लोग सभा जीतते रहें क्या इस बार भी ऐसी प्रणाम के उमीद है बिल्कुल जांजगीर लोग सभा सीट भी इस बार जी और आगे ले जाने वाला चुनाव है विक्सित भारत के रूप में खड़ा करने का चुनाव है आने वाले पांस साल में तीसरा सबसे बड़ा आर्थिक ताकत बनाने का चुनाव है तो दोनों की इसू अलग होते हैं विधान सभा की इसू अलग होते हैं लोग सभा के अलग होती है बहुत सहस्ता से लोगों ने आपको देखा है लेकिन एक पक्ष ये भी सामने आता है कि खबरे भी आते हैं कि जब प्रशासनिक बैठके आप लेते हैं तो निर्देश बड़े कड़े तौर पर आप देते हैं कि काम होना ही चाहिए हां सुभाव से भगवान हमको बिन मरता सुर्गे दिलिप सिंग जुद्यव जी से भी सीखे हैं 25 साल उनके साथ हमने काम किया वह हमारे राजनीतिक गुरू रहे 25 साल में एक दिन भी उनको हम नाराज होते नहीं देखे और कारकरताओं का जित्ता मान समान करते थे वह सब हम उनसे सीखे हैं लेकिन 30 साल से भी हमारे राजनीतिक लाइफ है उसमें अगर कहीं जनहित की बात आती है तो कोई भी रहें वह हम से बक्सानी जाता है मलब हमलब प्रशासनिक वह हम कड़ाई से लेते हैं बिलकुल कड़ाई से प्रशासनिक काम या जनता की बात जो है आप वहां पर बिलकुल धिलाए नहीं एक चीज और भी जो चर्चा का विशा होती है हमने देखा है कि कारकरताओं के साथ अब बड़ी सहस्ता के साथ और मुझे पता चलता है कि देर रात तक भी जब भी कारकरता कोई मिलने आता है पार्टी का आप मना नहीं करते हैं भले ही आपी नींद में कमी हो जाए देखे कारकरता ही सब कुछ है कारकरताओं के बदलों थी हम विधायक बनते हैं सांचन बनते हैं यहां तक पहुंचाने वाले कारकरता ही है एक एक घर में जाते हैं एक मद्दाता से संपर करते हैं हमारी योजनाओं को पार्टी की रिति निति को वही संपर करते हैं वहीं जिताते अगर उनका मान और समान हम अगर नहीं करेंगे तो बहुत दिन हम चल नहीं पाएंगे मुख्यमंत्री बनने के बाद जश्पूर जब आप दोरे पर जाते हैं क्या लोगों का रिस्पूर्स वहां पर होता है पंचायद से लेकर सांसत तक भारते जनता पार्टी के वहां पर बनते आएं 2018 के विधान सभा चुनाओं में ठीक है हम लोग एक भी सीट नहीं जीत पाए लेकिन बाकी समय का आप रिजल देखेंगे तो उतना किसी भी जिले में भारते जनता पार्टी को मनलब रिजल्ट नहीं मिलता है जितना जस्फूर में मिलता है तो तो दिलिप सिंग जुदेव जी का बनाय हुआ जी लाए एक हाकरी सवाल करना चाहूँगा कि मुद्दू के अगर बात करें आप पिशली चार सीटों में चुनाव प्रचार किया है और साथ सीटों पर अभी लगाता है आपके दोरे हो रहे हैं कौन से मुद्दे हैं जिनको प्रमुक्त तोर पे आप उठा रहे हैं और आपको लग पिश्वास और सबका प्रयास इसको मुल मनत्र मांते हुए सब के लिए काम किया उन्होंने गरीबों के लिए पका का मकान बनवाया घर घर बिजली घर घर पानी बैंग का खाता गैस का सिलेंडर सवचाले का निर्माड ये सारा चीज़ बताते हैं कि भाई ये सब दन्यमो मंदिर से भी लोगों की भावना जोड़ी थी वो भी उनके कारण संभव हो पाया ठीक है सुप्रीम कोट ने वो जमीन हिंदों को सोपा लेकिन राम मंदिर का निर्माड तो मोदी जी के समय में हुआ ना तो उसको भी बताते हैं और जो बड़े-बड़े काम हम लोग जनसं जमाने से नारा लगाते थे कि एक दो निसान, दो परधान और दो विधान नहीं चलेगा यह सब जो धारा 370 हटा है जम्मु कस्मे से सब बड़े-बड़े काम, बड़े-बड़े निर्नय आदर ने मोदी जी ने लिये हैं वो बताते हैं फिर तीन महने में जो मोदी की गार प्रधान मंत्री ने मैंने देखा बस्तर में खुले मन से तारीब भी आपके काम की कावे हैं अपने स्पीच में कहा कि छतिगड के सरकार रोकेट की तरह काम कर रही है तो यह सब बात है तो यह सब का बहुत असर जनता में है छतिगड के लावा भी कई प्रदेशों में गये और अभी उडिसा गये थे सभी जगह भारती जनता पार्टी के पक्स में बहुत अच्छा वातावरन है और हम तो कहते हैं कि जो हम लों का नारा है चार सो पार बिल्कुल यह होके रहे गए बिल्कुल मुखिजमाति जी हमसे बात करने के लिए बहुत-बहुत शुक्र सरकार के या चार महिने की साय सरकार जिस तरीके से साय साय काम कर रही हो कह रहे है उसका विश्वास है और यही वज़ाए कि वो दावा कर रहे है कि इस बार 11 के 11 सीटे 36 घड़ में बीजेपी हासिल करने में हामियाब होगी है फिलाल दीजे इजाज़त नमस्कार